हेलो डियर स्टुडेंट्स मैं हर्शला चुहान आज का मेरा लेक्चर बीएस सेकेंड इयर के लिए है जिसमें हम बीएस सेकेंड इयर के सेकेंड पेपर की यूनिट फाइफ के एक टॉपिक अन्योन निप्रेरन मीच्वल इंडक्शन पर बात करेंगे मीच्वल इंडक्शन भी विद्वी चुम्ब की प्रेरन पर आधारित एक घटना है जैसे कि पिछले लेक्चर में हमने स्वप प्रेरन पर बात की थी उसमें हमने देखा था कि जब हम किसी कॉइल में करेंट फ्लो करते हैं तो कॉइल के चारों और एक मैगनेटिक फिल्ड प्रोड्यूस होने लगता है जिससे उस कॉइल में मैगनेटिक फिल्ड लाइन्स या मैगनेटिक फ्लक्स गुजनने लगता है इस गटना को self induction कहते इसके लिए दियम देखे तो self induction में एक कोईल होती है जिसमें विद्युद्धारा प्रवाहित होती है और उसी कोईल में प्रेरित धारा भी उत्पन्न होती है पूरी गटना एक ही परिपत में या एक ही कुंडली में होती है हम बात करें अन्योन्य प्रेरन की तो यहाँ पर हमारे पास दो कोईल है एक कोईल में जिसको हमने बैटरी से अटेज किया है यहाँ पर हम electric field या electric field प्रोड्यूस कराके इसमें current flow करते है तो इस कोईल के पास में रखी एक दूसरी कोईल में प्रेरी धारा उत्वन्न होने लगती है मतलब एक धारा में एक कुंडली में धारा प्रवाहित करने पर दूसरी कुंडली में प्रेरी धारा उत्वन्न होना अन्योन्य प्रेरन के लाता है स्टेटमेंट देखे तो जब किसी कुंडली से प्रवाहित होने वाली विद्युद्धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो पास इस्थित दूसरी कुंडली से गुजनने वाली बलरेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है अतह उस कुंडली में प्रेरी धारा उत्पन हो जाती है और इस घटना को अन्योन्य प्रेरण केते हैं इसका मतलब जिस तरह से स्वप्रेरण की घटना है उसी के आधार पर अन्योन्य प्रेरण भी होता है अन्योन्य प्रेरण में हमारे पास दो कुंडली होती है एक कुंडली में हम धारा प्रभाहित करते हैं जिससे एक मैगनेटिक फिल्ड प्रोड्यूस होता है और इस मैगनेटिक फिल्ड में रखी दूसरी कॉइल में इंड्यूस्ट करेंट प्रोड्यूस होने लगता है इस तरह से एक में परिवर्तन करने पर दूसरे में उसका प्रभाव दिखाई देता है जिस कुंडली में धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है उसे primary coil प्राथमिक कुंडली कहते है और जिस कुंडली में प्रेरीद धारा उत्पन होती है जिसमें हमें induced current दिखता है उसे secondary coil कहते हैं यदि हम इस diagram में देखे तो ये हमारी primary coil है जिसमें हम धारा के मान में परिवर्थन करते हैं या इस कुंडली में अंधारा प्रवाहित करते हैं जिसका effect हमें secondary coil में दिखाई देखता है इस तरह से इस पूरी गटना को अन्योन निप्रेरण mutual induction कहते हैं यदि हम यहाँ पे स्वप्रेरण और अन्योन निप्रेरण में अंतर देखे तो स्वप्रेरण की परिवाशा किसी कुंडली में बहने वाली विद्धुद्धारा के मान में परिवर्थन करने पर उसी कुंडली में ही प्रेरिद्धारा उत्पन हो जाती हैं इस गटना को स्वप्रेरण केते हैं और यदि हम अन्योन निप्रेरण को देखे तो किसी कुंडली में बहने वाली विद्धुद्धारा के मान में परिवर्थन करने पर पास रखी दूसरी कुंडली में प्रेरिद्धारा उत्पन हो जाती है इस घटना को अन्योन निप्रेरंड कहते है स्वप्रेरंड में केवल एक कुंडली होती है और अन्योन निप्रेरंड में दो कुंडली, दो कोईल होती है स्वप्रेरंड में यदि हम देखे तो प्रेरी धारा, मुख्य धारा को सीधे प्रभावित करती है जो induced current है वो हमारे वो main current को direct effect करता है बट यदि हम अन्योर निप्रेरंड mutual induction को देखे तो इसमें प्रेरित धारा दूसरी कुंडली में प्रवाइद होती है इसलिए ये main current को direct effect नहीं करती है I hope आपको समझ आया होगा कि mutual induction क्या होता है और self induction और mutual induction में क्या difference होता है अगर आपको lecture अच्छा लगे तो please like और share जरूर कीजेगा next lecture में हम देखेंगे mutual inductance क्या होता है Thank you